नमो बुद्धाय, जय भीम, जय मूल निवासी। मिलिंद प्रश्न उपमा कथा सात, बास का एक साथियों, मिलिंद प्रश्न में राजा मिलिंद भिक्षु नागसेन से पूछते हैं कि एक भिक्षु को अर्हत बनने के लिए कौन से गुण होने चाहिए, तो भिक्षु नागसेन उन्हें एक सौ चार गुणों के बारे में बताते हैं, जिसे मिलिंद प्रश्न में उपमा कथा के रूप में प्रस्तुत किया गया है।
गुण।
राजा मिलिंद भिक्षु नागसेन से पूछते हैं कि भंते नागसेन, आप जो कहते हैं कि बास का एक गुण होना चाहिए, वह एक गुण कौन सा है? भिक्षु नागसेन जवाब देते हुए कहते हैं कि महाराज, हवा जिस ओर बहती है उसी ओर बांस झुक जाता है, किसी दूसरी ओर नहीं जाता। वैसे ही बहुजन हिताय बहुजन सुखाय के मार्ग पर चलने वाले भिक्खु ने भी नौ अंगों वाले बुद्ध के उपदेश के अनुसार ही आचरण करना चाहिए, उनके उपदेशों के प्रतिकूल नहीं। श्रमण का यही धर्म है। महाराज, बास का यह एक गुण है जो कि भिक्खु में होना चाहिए। महाराज थेर राहुल ने भी कहा है कि बुद्ध के नौ अंगों वाले उपदेश के अनुसार रहकर निर्दोष कार्यों को करते हुए सारे उपाय को मैं लांघ गया।